हमारे बालों में लगाए जाने वाले जेल और वैक्स में कैटियोनिक पॉलीमर नाम का एक केमिकल पाया जाता है, जो कि पॉजिटिव चार्ज के ज़रिए घंटों तक हमारे बाल को एक ही अवस्था में रखने में सक्षम होता है और जिसके वजह से हमारे बाल एक ही तरह रहते हैं घंटों तक straight. Hello and welcome friends, my name is Anoop Singh and you are watching the Anoop YouTube channel. देखो, अभी इन जेल और वैक्स बनाने वाली कंपनियों से मेरी कोई दुश्मनी नहीं है। मैंने खुद अपने लाइफ में पचासों एम जी फाइव के डब्बे खाली कर दिए, पचासों सेट वेट के डब्बे खाली कर दिए अपने बालों में लगा लगा कर। और मैं इस बात से भी सहमत हूँ कि इसको लगाने के बाद बंदा स्मार्ट और सेक्सी लगने लगता है, एक अलग ही लुक सा आता है बंदे का ये सारी चीज़ें प्रोडक्ट्स यूज़ करने के बाद। पर इस वीडियो में मैं जो आपको बताने जा रहा हूँ वो खुद का मेरा एक्सपीरियंस है, वो भी कई सालों का इन प्रोडक्ट्स को यूज़ करने का। इससे पहले कि इन सब प्रोडक्ट्स के बारे में जानकर आपके तोते उड़े वीडियो को अभी लाइक कर दो, वरना भूल भी जाओगे। हमारा स्कैल्प यानी कि माथा नम रहता है, पर जब हम इन प्रोडक्ट्स को यूज़ करते हैं तो वो धीरे-धीरे करके सूखने लगता है। उससे क्या होता है कि हमारे बाल जो होते हैं उनमें तो नमी बनी रहती है क्योंकि उसमें केमिकल चिपका रहता है, पर जो हमारा स्कैल्प होता है वो सूखने लगता है, जिसके वजह से कई सारी प्रॉब्लम्स होने लगती हैं, जैसे कि खुजली होने लगेगी या फिर डैंड्रफ होने लगेंगे और भी ऐसे कई सारे समस्याएँ होने लगती हैं। जब भी कोई इंसान कोई मेहनत वाला काम करता है या फिर धूप में जाता है तो उसका जो बॉडी होता है वो एक नेचुरल ऑयल प्रोड्यूस करता है। कभी आपने देखा होगा कि फेस जो है वो ऑयली ऑयली सा हो जाता है, तो वो जो अंदर से नेचुरल ऑयल आता है वो हमारे फेस को ऑयली कर देता है। पर हाँ, वो आना ज़रूरी भी है, वरना आपकी स्किन रूखी रूखी सी हो जाएगी, झड़ने लगेगी। पर जब आप इन जेल और वैक्स का यूज़ करते हो तो ये वो नेचुरल ऑयल प्रोड्यूस करना बंद कर देता है, जिसको सीवन कहते हैं, जिसके वजह से आपको बहुत सारी प्रॉब्लम्स होने लगती हैं रूखेपन के वजह से। अब ऐसा भी नहीं है कि ये जेल सिर्फ आपको बाहर बाहर से ही नुकसान पहुंचाता है, आपके स्कैल्प पर ही नुकसान पहुंचाता है, नहीं। इसको यूज़ करने से इसमें जो हार्मफुल केमिकल्स होते हैं वो आपके बालों की कोशिकाओं को, सेल्स को हिट करते हैं, जिसके वजह से आप अनुपम खैर बनने में सक्षम रहते हैं, नहीं मतलब गंजे होने में सक्षम रहते हैं। ये आपके बालों को बहुत तेज़ी से गिराने लगता है। अब इसका एंड सिर्फ यही नहीं होता, अगर हाई केमिकल वाले प्रोडक्ट्स हैं तो सिर्फ ये ऐसा नहीं करेगा कि आपके स्कैल्प को और बालों को सुखाएगा, ये यहीं पर नहीं रुकेगा। अगर बहुत ही ज़्यादा हाई केमिकल वाला जेल या फिर वैक्स आप यूज़ कर रहे हैं तो ये आपकी स्किन का पीएच लेवल डाउन कर देगा। अब जिनको नहीं पता पीएच लेवल क्या होता है, भाई पीएच लेवल जो बहुत ज़्यादा ओल्ड लोग होने लगते हैं उनका डाउन होता है, हम जैसे लोगों का पीएच लेवल डाउन नहीं होता है। पर ये जेल का यूज़ करने के वजह से हमारे सर के स्किन का पीएच लेवल डाउन हो जाता है और पीएच लेवल से होता यह है कि आपके बाल पकने लगते हैं, मतलब आपके बालों का कलर चेंज होने लगता है। इसीलिए जो ओल्ड लोग होते हैं उनका पीएच लेवल कम होता रहता है, इसीलिए उनके बाल भी पकते रहते हैं। अब अगर इस एज में हम लोग का पीएच लेवल डाउन होना स्टार्ट हो जाएगा तो आगे बढ़ते बढ़ते बहुत ही कम टाइम में हम लोग के सारे बाल पक जाएंगे।
यही करीब 25 से 30 तक में। अब मैं ये भी नहीं कह रहा हूँ कि आप जेल का यूज़ ही मत करो, करो मगर एक लिमिट में करो। तब करो जब कोई बड़ा फंक्शन हो, कहीं शादी हो, या फिर महीने में एक आध बार लगाना हो तभी जेल लगाओ। बहुत ज़्यादा दो तीन बार लगा लो महीने में, उससे ऊपर मत लगाओ। अगर आप डेली यूज़ करते हो तो ये आपके लिए हार्मफुल रहेगा, और अगर ज़रूरत नहीं पड़ती है तो ना ही लगाओ, बेटर रहेगा। क्योंकि मेरे अकॉर्डिंग बिना जेल के भी एक अच्छा लुक आपको मिल सकता है। अगर आपको लगाना है तो कोई अच्छा ऑयल लगा लो, बाई चांस बजाज लगा लो, आंवला लगा लो या डाबर आंवला लगा लो, या फिर अगर आपके बाल गिर रहे हैं, आप उनको रिमूव करना चाहते हो या फिर पकना स्टार्ट हो गए हैं, आपके स्किन का पीएच लेवल डाउन हो गया, आप उसको दोबारा से ग्रो करना चाहते हो, थोड़ा बहुत बढ़ाना चाहते हो, तो आप केश किंग का यूज़ कर सकते हो। ये मैंने यूज़ किया है और मेरे बालों पर इफ़ेक्ट किया, इसीलिए मैं आपको बता रहा हूँ। अभी इतने सब्सक्राइबर नहीं है, कोई स्पॉन्सरशिप लूँगा, कोई गलत मत समझ लेना, मैंने खुद ट्राई किया है इसीलिए बोल रहा हूँ। और अगर सबसे बेटर आपको यूज़ करना है तो मेरी तरह आप घर के सरसों का तेल लगा सकते हैं। और मैं अगर अपना बताऊं तो मैं अपने खेत में लगे हुए सरसों का तेल निकलवा के रखा हुआ हूँ घर पे, और उसी सरसों के तेल को लगाता हूँ अपने बालों पे। आप देख सकते हो अच्छे खासे ग्रो कर रहे हैं, पकने लगे थे पर अब सारे रिमूव हो रहे हैं, पक नहीं रहे हैं। और यही कारण है कि मेरे अच्छे खासे बड़े बाल थे, मैंने टकला बनवाया अपना। ओके गाइस, अगर आप भी चाहते हैं कि आपके बाल अच्छे रहें, स्वच्छ रहें, सुंदर रहें, तो फर्जी चीज़ें हटाओ, करुआ तेल लगाओ। वैसे अगर नहीं लगाना चाहते हो तो कोई और भी ऑयल लगा सकते हो। ओके गाइस, अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो थोड़ा बहुत प्यार इंस्टाग्राम पर भी बरसा दो, क्योंकि 70 से ज़्यादा वहाँ फॉलोअर बढ़ नहीं रहे। ओके गाइस, अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। मैं मिलता हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।